न्यूज 18 इंडिया लेना के मन मुताबिक नहीं है ये बड़ी खबर सुन लीजिए अब तक जो नतीजे आए उसमें सबसे ज्यादा उन उम्मीदवारों का बोल बाला है जो इम्रान खान के समर्थन से मैदान में उतरे हुए है जो इम्रान खान की पार्टी तहरी के इंसाफ से जुड़े हुए ह तो निर्दली ये मैदान में उतराए और आकरे आपको देखने चाहिए नवाज शरीफ की पार्टी को 50 सीटों पर जीत हासल हुई है बिलावल भुट्रों की पार्टी 40 पर और अन्य के खाते में 8 सीटे इस वक्त पाकिस्तान नाशनल सेमली में 173 सीटों पर ये इस वक्त म पार्टी दूसरे नमबर पर इस वक्त दिखाई दे रही है और इसलिए हर कोई ये कह रहा है कि जो सेना चाहती थी क्या वाकी वो नहीं हुआ नवाज शरीफ की पार्टी P.M.L. नून ने 50 सीटे अब तक जीत ली है और बिलावल भुट्रों की पार्टी P.P.P. ने 40 सीटो पर जीत दर्ज कर ली है जैसा मैंना आपको बताया ये तीन तस्वीरे टेलिविजन स्क्रीन पर आपके सामने आला कि जो तीसरी तस्वीर है उसमें आपको तौकीर रजा नजर आ रहे हैं तौकीर रजा बार बार ये कह रहे हैं कि मैं गिरफतारी दूँँगा उस बड़ी खबर पर हम जाएंगे लेकिन फिलाल आपके सामने जो पाकिस्तान से जुड़ी हुई खबर आ रही है वो यही है कि वहाँ बहुत बड़ा खेला हो गया है पाकिस्तान नाश्रल असेम्ली में इस वक्त अगर सबसे ज्यादा जीत का पर्चम लहराता हुआ कोई चहरा नजर आ रहा है तो वो इंडिपेंडन्ट कैंडिडेट्स हैं जो समर्थन लिये हुए हैं इमराम खान का एक जानब से जवाब आया येस वी लव यू तो उन्होंने का तो आई लव यू टू लेकिन ये आई लव यू टू इस वक्त आकडों में तबदील होता हुआ नजर नहीं आ रहा है हमारे साथ रक्षा विशेशग्य करनल आरेसन सिंग साहब जुड़ चुके हैं और पाकिस्तान से राज़ुतिक विशलेशक कमर चीमा इस वक्त इसलामाबाद से हमारे साथ जुड़ चुके हैं आप दोनों का बहुत-बहुत स्वागत है कमर भाई शुरुआत आप से कर र रही है ठीक है को 75 के करीब पाकिस्तान तरीके इनसाफ है 50 के से ज़्यादा मुस्लिम लिग नवाज है और 40 के करीब जो है वो पीपल्स पार्टी है तो सिचुएशन यही नजर आ रही है कि सारी सियासी जमातें कोलेशन बनाएंगी माइनस इंडिपेंडेंट्स जो के इमर देखने की हैं लेकिन यह कंफॉर्म नहीं है अभी तक जी आप यह कह रहे हैं कि बाकी सब एक तरफ है और इमरान खान एक तरफ नजर आ रहे हैं लगता तो यह लगता तो यह हैं इसका मतलब यह कि जो कहा जा रहा था कि सेना चाहती है कि नवाज शरीफ एक बार कुर्सी पर काबिज हो जाए वो होता हुआ भी नहीं दिख रहा है नहीं अवाम ने उनको इतने वोट ही दिये वो सिरफ पचास सीटें अभी तक जीत चुके हैं गो कि अभी सौ से ज्यादा हलकों के रिजल्ट आने हैं तकरीबन सौ के करीब जो रिजल्ट हैं वो आने हैं सो जो पॉलिंग स्टेशन है उसका रिजल्ट आने के बाद पता चलेगा अभी तो अभी रिजल्ट पूरे नहीं आए मेरा ख्याल अगले दो गेंटे में आजने चाहिए मैक्सिम्म करनल आरसन भी हमारे साथ जुड़े हुए है करनल सिंग यह हुआ क्या है मतलब तस्वीर दिख रही थी कुछ और निकल गया कुछ और अब आएगा आगे क्या कोई नहीं जानता है ने मैं चीमा जी के साथ बिलकुल सहमत हूँ यह कोईलेशन गर्मेंट बनेगी और यह जान ले कि इनकी जो एलेक्शन्स जो है वो मुझे इस बात में कोई हिचक नहीं है कहने में कि वो बाहर से स्क्रिप्टिड होती है और इनका बिलकुल साफ है कहना कि यह कोईलेशन सरकार बने चाहे वो जरगारी की बने या नवाज शरीफ की बने लेकिन बनेगी कोईलेशन दूसरी बात क्या है कि यह जो बनेगा किया बजार में खरीट फरोख वहां पे शुरू हो जाएगा तीसरा चीज मैं यह भी बोल दू कि देखे मैं किताब लिखी है दे मिलिटरी फैक्टर इन पाकिस्तान है और मुझे मुझे तमाम इलेक्शन का स्मरण है लेकिन चीवा साहब मेरी बात से सहमत होंगे क कि आज तक मैंने ऐसे इतना बड़ा वेव जब मैं रिलेटिव टर्म्स में बात करना हूं किसी एक लीडर के फेवर में मैंने नहीं देखा है जितना अभी इमरान खान के मैंने फेवर में देखा है करणल सिंग रोक रही हो आपको इसी इसी मसले को आगे लेकर जा रही हू लेकिन यहां पर मानना पड़ेगा कि इमरान ने वो सब जूट साबत कर लिया देखें जी इसमें कोई शक नहीं है इमरान खान का जो नेरेटिव है जो बियानिया है वो इंतहाई पॉपुलर है और जैसे मैंने पहले कहा कि उनका नेरेटिव एंटी इस्टैबलिश्मेंट है एंटी यूएस है और रिलिजिस नैशनलिजम की वो बात करते हैं और वो इन चीज़ों की जो बात करते हैं लोगों ने ये चीज़ें बाय की हैं और पाकिस्तान के अंदर एक तासुर है इस हवाले से जो मजभी सियासी जमातें थी उन्होंने एक महौल बनाया हुआ है एंटी वेस्ट और इंस तरह की चीज़ों का सो इमरान खान ने उसको कैश की है नॉर्मली अगर देखा जाए तो पाकिस्तानी लोगों ने इमरान खान को इसलिए वोट नहीं किया कि उन्होंने बड़े डिवल्मेंट के काम की हैं या वो बड़ा को हिस्टॉरीकली पाकिस इसलिए दे रहे हैं शिर्फ उनकी बातों की वज़ा से वह और पाकिस्तान की जो अवाम की जो ऑर है और पाकिस्तान की जो स्टेट की नीड़ से बिलकुल डिफरेंट है रही है मुल्क के अंदर के हमने जाना किस तरफ है और हमें चाहिए क्या तो आप से बहतर कोई नहीं जानेगा हम तो दूर से देखने वाले लोग हैं कि development की बात कैसे करें पहले इतना जो गड़ा यहां पर खोदा गया है पहले वो तो भर देना आदमी उसके बाद आप पुल की बात करेंगे ब्रिज की बात करेंगे सड़क की बात करेंगे अभी तो गड़े में हैं पूरी की दोका होता है तो ऐसे में अगर इम्रान को पसंद कर रहा है तो कोई भरोसा तो होगा क्या वो भरोसा है देके बात यह नहीं है कर देखे हर दफ़ा जब इम्रान खान opposition में होते हैं तो वो कहते हैं जी दूसरों एलेक्शन चोरी किए अभी जब वह how उपोजिशन में होगे यह उनके popular narrative की कि क्यों लोग उनको follow करते हैं मैं समझता हूं कि वो उनका जो उनका जो उनकी जो popularity है वो सिरफ और सिरफ तीन-चार चीज़ों पर जिसके मैंने जिकर किया कि वह कि anti-establishment ब्यानिया उन्होंने लिया और वो कह देते कि अमरीका और फौज ने मुझे मिलके निगाला है यह जो एक conspiracy थेरी यह conspiracy थेरी है जिसको वो प्रूव करना चाहते थे लिए कमर आप यह कह रहे हैं कि उन्होंने एक narrative बना दिया है perception create कर लिया और पाकिसान की अवाम उस perception के साथ जाती होई दिख रही है करनल सिंग do you agree with this मतलब वो इम्रान खान जो कहते हैं सेना करप्थ है करका कर दो लिया प्रूव कर मैंकि झांगे भी दो रखतो झांचे साथ है कि वो एक कर दो दो कर दो प्रूव कर गूभरास को यह झानल थेरी है partner झाल कि उन्होंने है कि वो रह flickका का बढ़ तो कि पनाभ प्स्वisions figure सब़्या है झाल झाल